जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नई वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं SSC CGL की वैकेंसीज निकली हुई हैं और 23 जनवरी 2022 तक इसके फॉर्म भरे जा सकते हैं। दोस्तों, जितने भी ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं और काफ़ी लोग ये सवाल पूछते हैं कि उनकी सर्विस के दो साल, तीन साल, पाँच साल बचे हुए हैं। तो मेरा ये मानना है कि अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आपको ज़रूर इसके लिए ट्राई करना चाहिए, इरिस्पेक्टिव कि आपकी कितनी सर्विस बची है, आपको ज़रूर इसका एक्सपीरियंस आपको लेना चाहिए, क्योंकि आप जहाँ भी पोस्टेड हैं, जिस भी स्टेशन में, आप उसी स्टेशन से अप्लाई करके और ज़रूर इसके एग्ज़ाम का जो भी एक्सपीरियंस है वो आप ले सकते हैं। जो भी ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं, चाहे वो एक्स सर्विसमैन हो, चाहे वो सिविल कैंडिडेट हो, उन सबको इस एग्ज़ाम को ज़रूर फेस करना चाहिए, जिससे कि उनको पता चलेगा कि इसका क्या लेवल है और वो इस एग्ज़ाम के लिए प्लस आने वाले बाकी एग्ज़ाम्स के लिए भी तैयार हो सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स ऐसे हैं कि जो बाकी एग्ज़ाम्स में भी कवर होते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि SSC CGL का SYLLABUS क्या है और इसके हम सैम्पल क्वेश्चंस भी देखेंगे, कौन-कौन किस किस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएं ताकि सारी जानकारी आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं कि SSC CGL का टोटल जो एग्ज़ाम का स्कीम है वो क्या है। तो SSC CGL का जो एग्ज़ाम है वो चार भागों में कंप्लीट होता है, जिसमें टीयर वन और tier two computer based exam है और टीयर थ्री का जो एग्ज़ाम है वो पेन एंड पेपर मोड में होता है, जो कि डिस्क्रिप्टिव पेपर है। और टीयर फोर के अंदर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ये जिसको डाटा एंट्री स्किल टेस्ट भी बोला जा सकता है, ये जिसको टाइपिंग टेस्ट भी बोला जा सकता है। तो इन चार भागों में SSC CGL का एग्ज़ाम कंप्लीट होता है। दोस्तों, टीयर वन के अंदर जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के 25 क्वेश्चन आते हैं 50 मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन आते हैं 50 मार्क्स के, क्वांटिटी एप्टीट्यूड यानी कि मैथ्स के 25 क्वेश्चन आते हैं 50 मार्क्स के, और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के भी 25 क्वेश्चन आते हैं 50 मार्क्स के। तो इस प्रकार टोटल 100 क्वेश्चन होते हैं 200 मार्क्स के। तो आज के इस वीडियो में हम टीयर का जो कंप्लीट SYLLABUS है उसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग में किस किस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग में एनालॉगीज़ के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। इसमें आपको दो शब्दों में संबंध एक बताया जाएगा और फिर तीसरा शब्द देकर उसका संबंध क्या हो सकता है उसके ऑप्शंस दिए जाएंगे। जैसा कि अप का संबंध डाउन से है तो हॉट का संबंध किससे होगा, तो आपको उसमें ऑप्शंस में देखना होगा कि हॉट का संबंध कोल्ड से होगा। इसी प्रकार मार्च के आगे अप्रैल आता है तो स्प्रिंग के बाद में क्या आएगा, तो इसमें दे रखा है कि स्प्रिंग के बाद समर आएगा। आइस जैसे सॉलिड होती है तो फायर कैसी होगी, तो फायर हॉट होगी।
इसी प्रकार से शार्क अगर ओशियन में रहती है तो बियर कहाँ पर रहेगा? तो बियर गुफा में यानी कि डेन में रहेगा। तो इस टाइप के संबंध वाले क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं जनरल इंटेलिजेंस में। दूसरा है सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंस, यानी कि आपको कोई भी सिमिलर वर्ड्स दिए रहेंगे और उसके बीच में कोई अलग से वर्ड आपको दिया रहेगा जो कि आपको पहचानना है। तो इसमें चार फलों के नाम दे रखे हैं, बनाना, ग्रेप, ऑरेंज और पोमग्रेनेट। तो इसमें आपको बताना है कि जो सबसे भिन्न है वो कौन सा है। तो इसमें जो ग्रेप है वो सबसे भिन्न है, क्योंकि बाकी के जो जो तीन फल हैं जैसे कि संतरा, केला और अनार, इनको छिलका उतार के खाया जाता है, जबकि जो अंगूर है उसको बिना छिलका उतारे ही खाया जाता है। दोस्तों इसके बाद स्पेस विजुअलाइजेशन के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसा कि आप ऊपर फिगर में देख रहे हैं, एक आप आकृति आपको दी गई है और नीचे ये जो डाइस बना रखी हैं इनमें से आपको बताना है कि कौन सी उस आकृति से बनी हुई है। तो इसमें जैसे कि आप देखेंगे कि ए के नीचे बी है और साइड में ओ है, तो ये जो आकृति बी वाली है ये इसको मोस्ट सूट कर रही है, तो ये इसका आंसर हो सकता है। बाकी इनमें कोई आंसर इसका नहीं होगा। दोस्तों इसके बाद स्पेस ओरिएंटेशन के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं कि इसमें पूछा गया है कि four position of a cube are shown below, which colour is opposite to white colour in the given cube, यानी कि वाइट के अपोजिट में कौन सा कलर है वो आपको बताना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं वाइट के ये साइड में है ऑरेंज है, रेड है, यहाँ पर वाइट के जो साइड में ऑरेंज और येलो है, यहाँ पर वाइट के साइड में येलो और ग्रीन है और यहाँ पर वाइट के साइड में ब्लू और रेड है। तो इसमें आप देखेंगे कि ऑरेंज ये इसके साइड में है, ब्लू ये भी इसके साइड में है, रेड ये भी इसके साइड में है, येलो ये भी इसके साइड में है। तो ये चारों इसके साइड में है, तो इसका मतलब ये इसके अपोजिट नहीं हो सकते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो ई होगा, नन ऑफ the above. दोस्तों इसके बाद में जजमेंट का आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि कोई जैसे चार दोस्त बास्केटबॉल का मैच देख रहे थे और उनको सबको भूख लगी थी, लेकिन कोई भी खाने के लिए जाना नहीं चाहता था। तभी टीवी के ऊपर एक एडवर्टाइजमेंट फ्लैश हुआ जिसमें कि कोई पिज़्ज़ा डिलीवरी का नंबर दिया गया, लेकिन जब तक वो नोट करते वो एडवर्टाइजमेंट है वो टीवी से जा चुका था। तो सभी ने कुछ मेमोराइज़ किया, कुछ जो नंबर उसका मेमोराइज़ किया। तो इसमें दे रखा है कि कौन सा मोस्ट प्रोबेबल इसमें हो सकता है। तो जैसे इसमें हम देखते हैं कि 995 सभी ने देखा, तो ये कंफर्म है कि इसमें 995 होगा। इसके बाद जो अगला डिजिट है 9 9 और 9, वो तीन लोगों ने देखा, तो यानी कि ये कंफर्म होगा कि तीन लोगों में सही बोल रहे हैं, तो हम इसको 9 को पकड़ेंगे। उसके बाद में जैसे 2 कितने लोगों ने, 2 भी तीन, तीन लोगों ने देखा, तो 2 भी माना जाएगा। उसके बाद 6 भी तीन लोगों ने देखा, तो 6 को हम मानेंगे। और लास्ट में ये जो सिक्स है ये भी तीन लोगों ने देखा। तो जो इसका ए है मोस्ट प्रोबेबली जो इसकी संख्या है वो मैच कर रही है कि ज़्यादातर लोगों ने, मैक्सिमम लोगों ने देखा, तो उसको हम जजमेंट उसका निकाल सकते हैं। दोस्तों इसमें डिसीजन मेकिंग के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, जैसे कि इसमें एक एग्जाम्पल दे रखा है, इसमें आपको स्टेटमेंट दिया होगा और उसके नीचे कंक्लूजन्स दिए होंगे। तो इसमें ये स्टेटमेंट दे रखा है कि because of motor vehicles like cars pollution has increased manifold, यानी कि मोटर कार की वजह से जो पॉल्यूशन है वो काफ़ी बढ़ गया है। और दूसरा इसमें स्टेटमेंट है कि respiratory disease are increasing due to pollution, यानी कि जो श्वास संबंधी जो बीमारियां हैं वो पॉल्यूशन की वजह से बढ़ रही हैं। इसके बाद में इनका जो कंक्लूजन है वो इस प्रकार से दिया गया है कि if car were not there pollution would be nil, यानी कि अगर कारें नहीं होंगी तो पॉल्यूशन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो ये जो सेंटेंस है ये सही नहीं है, क्योंकि जो कारें नहीं होंगी उसके अलावा भी बहुत सारे और व्हीकल हैं, ट्रक्स हैं, बाइक्स हैं जिनकी वजह से पॉल्यूशन होता है। इसके अलावा बहुत सारी फैक्ट्रीज़ हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से पॉल्यूशन होता है। तो हम ये नहीं कह सकते कि कार ख़त्म होने से पॉल्यूशन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो पहला स्टेटमेंट इसमें ठीक नहीं है। दूसरा इसमें दे रखा है कि doctor earn a lot due to pollution, यानी कि डॉक्टर पॉल्यूशन की वजह से काफ़ी कमाते हैं। तो ये ये इसमें ठीक हो सकता है कि जो डॉक्टरों की नॉर्मल इनकम है उसके अलावा पॉल्यूशन की वजह से जो इनकम होती है तो वो उसमें काफ़ी हो सकती है। तो इसमें स्टेटमेंट टू टू जो है वो सही होगा। तो इसमें जैसे नीचे ऑप्शन दिए गए हैं कि आइदर वन और टू फॉलो, यानी कि दोनों सही हैं या दोनों गलत हैं या एक सही है या दो सही है। तो इसमें जो आंसर होगा डी होगा कि ओनली कंक्लूजन टू फॉलोज। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी इसमें आ सकते हैं। दोस्तों विजुअल मेमोरीज़ के क्वेश्चन आ सकते हैं, जिसमें कि आपको एक आकृति दी गई होगी, जहाँ पर ये फर्स्ट में आकृति दे दे रखी है और आपको बताना है कि इसकी जो मिरर इमेज है वो कौन सी होगी। तो इसकी जो मिरर इमेज है वो सी होगा। दोस्तों ऑब्जर्वेशन के क्वेश्चन आ सकते हैं कि इसमें जैसे क्वेश्चन दे रखा है arrange the given words in the sequence in which they occur in dictionary. तो डिक्शनरी जैसे आप सब लोग ने पढ़ी होगी, उसमें जिस टाइप से वर्ड को अरेंज किया जाता है कि पहले ए बी सी इस टाइप से जो भी फर्स्ट का लेटर है उसके बाद ए बी सी से स्टार्ट होता है, तो इस टाइप से आपको अरेंज करने के लिए क्वेश्चन इसमें आ सकते हैं। रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट आ सकते हैं कि जैसे इसमें दे रखा है कि ए प्लस बी का मतलब है A is the sister of B, A into B का मतलब है is the brother of B, A minus B का मतलब है A is the father of B. तो इसमें कौन से का मतलब होगा कि C is the aunt of D, कि सी जो है वो डी की आंट है। तो इसमें नंबर फोर है इसका मतलब होगा, क्योंकि इसमें जैसे कि आपने दे, दे रखा है कि ए माइनस बी का मतलब ए पिता है बी का, तो इसमें ए माइनस डी का मतलब हो गया ए पिता है डी का, और सी प्लस ए का मतलब हो गया कि जो ए है वो सिस्टर है बी की, यानी कि जो सी है वो सिस्टर है ए की। तो यहाँ पर ये दोनों भाई बहन हो गए और ये डी का पिता हो गया, तो यानी कि जो सी है वो डी की आंट हो गई। तो ये वाले जो नंबर फोर है वो इसका आंसर होगा। कोडिंग और डिकोडिंग के क्वेश्चन इसमें पूछे जा सकते हैं, जैसे कि ये कोडिंग और डिकोडिंग का क्वेश्चन है, आप इसको पॉज करके एक मिनट के लिए समझ सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। दोस्तों इसमें दे रखा है कि किसी सर्टेन लैंग्वेज में कंप्यूटर को ये इस टाइप से लिखा जाता है, तो मेडिसिन को क्या लिखा जाएगा। दोस्तों आपको इसमें और इसमें संबंध बैठाना पड़ेगा। तो जैसे जैसे कि इसमें आप देख रहे हैं कि जो सी है वो लास्ट में आ गया है और जो आर है वो फर्स्ट में आ गया है, यानी कि शुरू के और लास्ट के जो लेटर हैं उनको इंटरचेंज किया गया है और इसके बाद जो भी लेटर हैं उनको उनके जो नेक्स्ट लेटर से रिप्लेस किया गया है। जैसे कि यहाँ पर ओ के बाद पी आ गया, एम के बाद एन आ गया, पी के बाद क्यू आ गया, यू के बाद वी आ गया, टी के बाद यू आ गया और ई के बाद एफ आ गया। तो ये रिलेशन आपको इसमें बैठाना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि वो लेटर होगा जिसमें एम लास्ट में होगा और ई फर्स्ट में होगा, तो एम लास्ट में और ई फर्स्ट में इन दोनों सिचुएशन में आ रहा है। इसके बाद में जैसे ई के बाद में एफ होगा, दोनों में एफ आ रहा है। उसके बाद में डी के बाद में ई होगा, तो ये ई इसमें आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा। तो यहाँ पर आप बीच में इसको बता सकते हैं कि जो इसका करेक्ट आंसर है वो डी है। दोस्तों सेलोगेस्टिक रीजनिंग आ सकती है, आपने कई टाइप के एग्जाम में देखा होगा। तो इसमें जैसे स्टेटमेंट दे रखा है, some actors are singer, all the singers are dancer. तो इसमें कंक्लूजन दिए गए हैं सम एक्टर्स आर डांसर और दूसरा नो सिंगर is actor. तो दोस्तों इसमें आप एक ऐसे फिगर बना के आप देख सकते हैं कि सम एक्टर्स आर सिंगर, यानी कि कुछ एक्टर जो हैं वो सिंगर हैं। तो ये वाला जो पार्ट है जो एक्टर्स का है वो सिंगर हैं, लेकिन all the singers are dancer, लेकिन ये जितने भी सिंगर हैं ये सारे डांसर हैं। तो इसमें जैसे फर्स्ट कंक्लूजन है सम एक्टर्स आर डांसर, तो ये सही हो सकता है क्योंकि जितने भी सिंगर हैं वो सभी डांसर हैं और कुछ जो एक्टर हैं वो सिंगर हैं। तो ये वाला जो पार्ट है ये इसमें आ सकता है, तो ये वाला स्टेटमेंट सही हो सकता है। तो इसमें दूसरा जो कंक्लूजन है वो दे रखा है नो सिंगर इज एक्टर, यानी कि कोई भी सिंगर एक्टर नहीं हो सकता, तो ये पॉसिबल नहीं है। जो स्टेटमेंट वन है वही सही है, बाकी दूसरा सही नहीं है। दोस्तों जनरल अवेयरनेस की बात करें, ये इसका सेकंड पेपर है। करंट इवेंट्स आ सकते हैं, जो भी करंट में जितनी भी चीज़ें चल रही हैं तो वो आपकी सब न्यूज़पेपर से अपडेट हो सकती हैं। इंडिया और उसकी नेबरिंग कंट्रीज़ के बारे में पूछा जा सकता है। हिस्ट्री, कल्चर और ज्योग्राफी आ सकती है, इकोनॉमिक्स आ सकती है और general policies and scientific research आ सकती हैं। दोस्तों इसकी तैयारी करने का सबसे आ, सही तरीका यही है कि आप पिछले छः महीने में जितने भी करंट इवेंट्स हुए हैं उनको सबको ध्यान से पढ़ें, और अगर आप रेगुलर न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो ये जो आपका पोर्शन है ये वैसे ही आपका तैयार हो जाएगा। दोस्तों बात करें क्वांटिटी एप्टीट्यूड, यानी कि मैथ्स की। तो मैथ्स के अंदर किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो देखते हैं। इसमें जैसे दिया गया कि how many whole numbers are there between two forty four and three thirty two which are exactly divided by seven, यानी कि इन दोनों संख्याओं के बीच में ऐसी कितनी संख्या हैं जो कि सात से डिवाइड हो सकती हैं। तो जैसे कि 245 सात से डिवाइड होता है, उसके बाद हम अनुमान लगा सकते हैं या तो कैलकुलेट करके वैसे, या अगर डायरेक्ट हमको लगाना है तो 245 332 में से 245 हम निकालेंगे तो 87 आएगा। तो 87 क्या है, 12 बार 7 से डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि 70 10 बार और उसके बाद 84 दो बार और, यानी कि 12 बार टोटल, यानी कि 12 ऐसी संख्याएं हैं जो 7 से डिवाइड हो सकती हैं। तो इस टाइप से भी आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। दोस्तों फ्रैक्शंस आते हैं, सिंपल कैलकुलेशन भी आती हैं, थोड़ी टफ भी आती हैं, एक्स वाई की कैलकुलेशन आती हैं। तो इस टाइप के फ्रैक्शंस के क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकते हैं। परसेंटेज के क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं, जिस जैसे कि ये एक सिंपल क्वेश्चन है कि आउट ऑफ टू नंबर, दो नंबर हैं जिनमें से 65% of smaller number is equal to 45% of larger number, यानी कि जो छोटा नंबर है उसका पैंसठ परसेंट बराबर है बड़े वाले नंबर के 45% से, और दोनों का सम है 2574, तो वो वैल्यू क्या होंगी। तो मैथ्स के परसेंटेज के इस टाइप के क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। स्क्वायर रूट पूछे जा सकते हैं कि अगर 1101 का स्क्वायर इतना है तो स्क्वायर की वैल्यू आपको बतानी है। इसके बाद इंटरेस्ट के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो एक सिंपल क्वेश्चन हम देख लें कि अरुण ने बीस हज़ार रुपये दिए दो फ्रेंड्स को, एक को बारह हज़ार रुपये दिए आठ परसेंट पर एनम के हिसाब से, और अरुण क्या है कि टोटल जो ओवरऑल बेनिफिट है वो टेन परसेंट का चाहता है, तो दूसरे को किस रेट पे, सिंपल इंटरेस्ट के रेट पे दे ताकि जो उसका पूरा जो, जो प्रॉफिट है वो टेन परसेंट का हो जाए। तो ये इस टाइप के सिंपल इंटरेस्ट के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जैसे इसमें दे रखा है Nitin and Nikhil invested forty thousand and thirty thousand respectively in a business. उन्होंने कोई बिजनेस स्टार्ट किया जिसमें चालीस हज़ार और तीस हज़ार रुपये उन्होंने लगाए, लेकिन तीन महीने बाद जो नितिन था जिसने कि चालीस हज़ार लगाए थे उसने दस हज़ार रुपये अपने निकाल लिए, तो उसका जो प्रॉफिट में शेयर है वो कितना रिसीव होगा साल के अंत में। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। इसी प्रकार टाइम एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि two bikers A and B starts the same time and ride at 75 kilometre per hour and 60 kilometre per hour respectively towards each other. एक दूसरे की तरफ वो आगे बढ़ रहे हैं, एक पिचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, दूसरा 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, और वो 20 मिनट बाद आपस में मिलते हैं। तो वह शुरू में एक दूसरे से कितना दूर थे। तो टाइम एंड डिस्टेंस के इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। दोस्तों आने वाले समय में एक ऐसा वीडियो बनाएंगे जिसमें एक मॉडल पेपर पूरा सॉल्व करेंगे ताकि आपको आसानी से पता लग जाए कि इनको कैसे स्पीड से कैसे सॉल्व किया जाता है। टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन आ सकते हैं। इसमें A can finish this work, एक इस काम को दस दिन में पूरा करता है और जो बी है उस काम को बारह दिन में पूरा करता है, तो दोनों अगर साथ में काम करें तो उसको कितना टाइम में फिनिश कर सकते हैं। ये सिंपल क्वेश्चन है मैथ्स के। उसके बाद में जैसे पी एंड क्यू एक प्रोजेक्ट 150 दिन और 100 दिन में करते हैं और अगर वो दोनों साथ में काम करें तो टोटल जो प्रोजेक्ट है उसका 60 परसेंट वो कितना टाइम में कर सकते हैं। दोस्तों क्वांटिटी एप्टीट्यूड के अंदर ज्योमेट्री आपसे पूछा जा सकता है। ज्योमेट्री के अंदर triangle, circle, polygon, quadrilateral, cylinder, sphere, hemisphere के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे कि इस क्वेश्चन में दिया गया है कि जो एंगल बी ए सी और ओ बी सी दोनों को प्लस करके कितनी उसकी वैल्यू आएगी, तो इसमें एंगल बी ए सी और ओ बी सी, तो इन दोनों को प्लस करके कितनी वैल्यू आएगी, इस टाइप के ज्योमेट्री के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। दोस्तों बात करें इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन की, तो इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन में चेक किया जाता है कि कैंडिडेट की एबिलिटी क्या है इंग्लिश लैंग्वेज को समझने की और उसको कितना उसका बेसिक नॉलेज है। दोस्तों इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं हम देख लेते हैं। इसमें टीयर वन और टीयर टू दोनों का दे रखा है, तो कुछ एक चीज़ें हैं जो टीयर वन में नहीं आती, जैसे क्लोज टेस्ट नहीं आता है। इसके बाद active passive voice, direct indirect speech और पैराजम्बल्स और जम्बल्ड सेंटेंस नहीं आते हैं। लेकिन इसके अलावा जैसे सिनोनियम्स और एंटोनियम्स आते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स आते हैं, स्पेलिंग टेस्ट आते हैं, ईडियम्स फ्रेजेज आते हैं, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आते हैं, सेंटेंस और फ्रेजेस इंप्रूवमेंट आती है, sentence correction, spotting the error आता है, फिल इन द ब्लैंक्स आते हैं, सेंटेंस और फ्रेजेस इंप्रूवमेंट आता है और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आता है। तो ये सब आपका टीयर वन में आता है। दोस्तों आने वाले समय में एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें कि हम पूरा एक मॉडल पेपर सॉल्व करेंगे, जिससे कि आपको आइडिया लग जाए कि क्वेश्चन को किस टाइप से सॉल्व करना है और किस टाइप से आप मिनिमम समय में मैक्सिमम जो नंबर हैं वो प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहे मेरे साथ इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।